Greetings, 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 my V family all over the world. मैं आपका chief Wednesday message में आपका स्वागत है। ये Week 43 है। तो ये बहुत ही crazy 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 रहा। स्पेन, मायोका, इस्तानबुल, तुर्की, दुबई, यूएई और फाइनली वापस घर क्यूआई टावर में मैं अपने डेस्क पर बैठा हूँ। और यहाँ कैमरा के पीछे माइक है, एडविन है यहाँ पर, ऑल राइट क्लियर है यहाँ पर, एरिश है और एड्रिन बाहर है। और हमारी बहुत सारी मीटिंग्स हैं, हम प्लान कर रहे हैं इस साल के बचे हुए बाकी दिन, जो कि लगभग दो से ढाई महीने हैं, ऑल राइट, या सत्तर दिन कह लें। और हम प्लान कर रहे हैं जनवरी के ऑनलाइन इवेंट के बारे में, जो मैं हर बार करता हूँ साल के शुरुआत में, राइज अगेन, जैसे कि 2024 में किया था, अब 2025 जनवरी में। ये एक ब्रॉडकास्ट इवेंट होगा पूरी दुनिया में, तो अपने आप को तैयार रखें। और उसके बाद मैं अपनी चाइना की ट्रिप प्लान कर रहा हूँ, क्योंकि हम चाइना की तरफ अपने गेट्स खोल रहे हैं। ऑल राइट, ओके, और हम उस ग्रेट वॉल ऑफ चाइना को कॉन्कर करने वाले हैं। क्या आप लोग मेरे साथ हैं? साउथ अमेरिका, ऑल राइट। आपने मेरा इंस्टाग्राम लाइव देखा होगा, मैंने वहां पर अपडेट किया हर चीज को। क्रॉनिकल्स ऑफ माया का ये बहुत बढ़िया रहा और क्रॉनिकल्स ऑफ दुबई भी बहुत बढ़िया रहा, अदली, ब्रिजेश और अरुण के साथ। और अभी मैं अपने ऑफिस में हूँ। ऑल राइट, ये एक ऐसी बिल्डिंग है जो आपके सपनों को दर्शाती है। ऑल राइट, ये एक ऐसी बिल्डिंग है जो दर्शाती है उस निर्णय को जो दो ग्रेट व्यक्तियों द्वारा लिए गए, जापा और दातुश्री विजय, सितंबर 1998 में। ऑल राइट, और अभी हम 26 साल पुराने हैं, मुझे विश्वास नहीं होता। तो ये सब कुछ अविश्वसनीय है। ऑल राइट, तो मेरा पहला मैसेज आप लोगों के लिए, जैसे कि मैंने अपने इंस्टा लाइव में भी कहा, ऑल राइट, कि दिवाली की वजह से डिस्ट्रैक्टेड मत होइए, या फिर क्रिसमस की वजह से, या फिर न्यू ईयर की वजह से डिस्ट्रैक्टेड मत होइए। हम एंटरप्रेन्योर्स हैं, हम कभी भी स्विच ऑफ नहीं होते, हम कभी भी अपनी दुकान को बंद नहीं करते। लोगों से बात करें, लोगों से बात करें, लोगों से बात करें। तो अगले सत्तर दिन अपने प्रयासों को और बढ़ा दे, बिल्कुल भी स्लो डाउन ना हो, बिल्कुल भी स्विच ऑफ ना हो। मैं आपसे प्रार्थना कर रहा हूं कि बिल्कुल भी स्विच ऑफ ना हो, बिल्कुल भी स्लो डाउन ना हो। ऑल राइट, देखिए, आप थोड़ा सा क्रिसमस सेलिब्रेशन, थोड़ा सा दिवाली सेलिब्रेशन, थोड़ा सा न्यू ईयर सेलिब्रेशन करना डिजर्व करते हैं, पर इसे सही लोगों के साथ करें। तो सही लोगों के साथ रहें और स्विच ऑफ होने की हिम्मत ना करें। क्या आप लोग मेरे साथ हैं? और आज मैं कुछ अमेजिंग लोगों से बात कर रहा था जो मेरे कमरे में आए मुझे इरिटेट करने के लिए। ऑल राइट, वह एट से थर्टीन फ्लोर तक आए और माइक कैमरा के पीछे भी मुझे इरिटेट कर रहा है। और वह इस टॉपिक के बारे में बात कर रहे थे जो कि है ग्रोथ। तो सबसे बड़ा सबक जो मैंने दातुश्री विजय से सीखा जब मैं एक नौजवान था, लगभग पच्चीस छब्बीस साल का, जब मुझे नेटवर्क मार्केटिंग में अपार सफलता दिखने लगी तो मुझे लगा कि मैं ग्रो कर रहा हूँ। तो मैं उनके पास गया बड़े अभिमान के साथ, ईगो के साथ, एरोगेंस के साथ। तो मैं बड़े स्टाइल से उनके घर गया, कुंगफू मूवी को देखने से पहले। तो मैं वहाँ जाकर बैठ गया और कुछ पलों के लिए मुझे अपने आप पर बहुत प्राउड फील हो रहा था कि मैंने पिछले चार सालों में कितना ग्रो किया है। ऑल राइट, तो मेरे पहले चार साल नेटवर्किंग के, जिसकी वजह से बहुत सारे मार्केट्स के गेट खुल गए, जिसकी वजह से आप सब लोग मेरे डाउनलाइंस हैं, मुझे बहुत गर्व होता है आपका चीफ होने के नाते। और मैं रिप्रेजेंट करता हूँ ग्रेट वंस जापा दातुश्री विजय को। तो मैं उनके साथ बैठ गया और हमेशा की तरह जब आप उनके साथ बैठते हैं दातुश्री विजय के साथ, तो आपको तैयार रहना होता है ऐसे प्रश्नों और ऐसे कमेंट्स के लिए जो आपकी ईगो को हर्ट करेंगे। तो वह भी बैठे और शायद उन्होंने मेरा चेहरा देखा, मेरे चेहरे पर वो चमक थी, आप समझ रहे हैं। मैं मैक्स आउट हो रहा था, बहुत खुश था और बहुत सारा पैसा कमा रहा था और सब कुछ खरीद रहा था और अपने सपनों की जीवन जी रहा था। ऑल राइट, तो दातोश्री विजय ने मुझे देखा और मुझसे बहुत ही ज़्यादा पेनफुल सवाल पूछा एक। उन्होंने कहा कि आप कब ग्रो करना शुरू करेंगे? मैंने उनको देखा और मैंने कहा, क्या आप मेरे साथ मजाक कर रहे हैं? मैंने अपनी जर्नी की शुरुआत की, मेरे पास कुछ नहीं था और आज मैं एक बड़ा अपलाइन हूँ, वी पार्टनर हूँ, दुनिया जीत रहा हूँ। और उन्होंने मुझे ये सवाल पूछा कि पतपन तुम कब ग्रो करना शुरू करोगे? तो स्वाभाविक है हमारी उस दिन बहुत लंबी बातचीत हुई उस रात, जिसको लगभग शेयर करने के लिए कम से कम दस वेडनेसडे मैसेज लगेंगे। पर उस दिन मैंने एक बहुत ही महत्वपूर्ण सबक सीखा और उस सबक को हमेशा मैं याद रखता हूँ हर दिन आज तक भी बीस सालों से, कि आपकी ये जर्नी जो कि मैक्स आउट की है, आपकी ये जर्नी जो फरारीज खरीदने की है या फिर रॉल्स रॉय खरीदने की या विला या फर्स्ट क्लास में फ्लाई करने की, तो ये बहुत ही बढ़िया जर्नी है। पर ये जर्नी हो नहीं सकती, ये जर्नी प्योरली आपके नेटवर्किंग के एफर्ट से हो नहीं सकती। हाँ, आप कुछ लोगों को साइन अप कर सकते हैं, थोड़ा पैसा कमा सकते हैं, चेक्स बना सकते हैं, तो ये तो कोई भी कर सकता है। पर एक सीरियस नेटवर्कर बनने के लिए, एक सीरियस अचीवर बनने के लिए, ब्लू डायमंड तक पहुंचने के लिए, मैक्स आउट करने के लिए, एक दो तीन टीसी और हर हफ्ते पाँच हज़ार यूएस डॉलर कमाने के लिए या दो हज़ार यूएस डॉलर कमाने के लिए लगातार, उसके लिए आपको ग्रो करने की ज़रूरत होती है। और ये ग्रोथ का कॉन्सेप्ट क्या होता है जिसे हर कोई समझने में फेल हो जाता है। ऑल राइट, देखिए हमारी बेवकूफ़ी, हमारी स्टूपिडिटी, ओके, इंसान होने के नाते, देखिए हम सब ह्यूमंस हैं, हम सब मनुष्य जाति हैं, तो हम बहुत सारे परिवर्तन और एवोल्यूशन से गुजरते हैं और हम ग्रो करते हैं और हम सीखते हैं और फिर एवॉल्व करते हैं और एक समय पर आकर हम बिल्कुल रुक जाते हैं। और हम में से ज़्यादातर लोगों के साथ यही प्रॉब्लम है कि वह पॉइंट बहुत जल्दी आ जाता है। तो आप सब लोग जो इसे देख रहे हैं, भले आप ब्रांड न्यू हैं या फिर पुराने हैं या फिर मैक्स आउट हो रहे हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो एक सवाल जो आपको हर रोज़ अपने आप से पूछना चाहिए जब आप उठते हैं, हर दिन जब आप अपने दिन की शुरुआत करते हैं या हफ्ते की शुरुआत करते हैं, आप अपना टीएटी फिनिश करते हैं, और तो सवाल आपको अपने आप से ये पूछना चाहिए कि आप किस तरह से ग्रो हुए हैं। क्योंकि इसके बारे में ज़रा सोचिए, जब आप नेटवर्किंग की शुरुआत करते हैं तो आप मैनेज करते हैं दो लोगों को, तीन लोगों को, आप एक हफ्ते के लगभग दस प्रेजेंटेशंस कर रहे होते हैं।
तो इसमें तो कुछ भी नहीं है, यहाँ तक कि मेरे बच्चे मेरे बच्चे भी इस तरह की नेटवर्किंग कर सकते हैं। तो जब आप सबसे पहले शुरू करते हैं तो आप कुछ भी मैनेज नहीं कर रहे होते हैं, पर आपका विजन, आपका गोल, आपका सपना होता है कि आपको उस पॉइंट तक पहुंचना है जहां आप पूरी दुनिया में हजारों लोगों को मैनेज कर रहे होंगे और आप मैक्स आउट हो रहे होंगे और आप ग्लोबल लेवल पर नेटवर्क मार्केटिंग कर रहे होंगे जापा दातुश्री विजय और इस परिवार the we की लीडरशिप के अंडर। सही कह रहा हूँ ना? तो ये है आपका गोल। आप जाना चाहते हैं स्टेज पर पूरी दुनिया में अपनी स्टोरी बताना चाहते हैं और बनना चाहते हैं V elite leader, V C, A V P, V partner और वी पार्टनर नॉमिनी। तो क्या आप लोग मेरे साथ हैं या नहीं? तो अब यहाँ से वहाँ तक पहुँचने के लिए ज़रूरत है आपके इंडिविजुअल रूप में ग्रो होने की। और अब बहुत सारे लोग ग्रोथ के बारे में समझते नहीं हैं। हर किसी को ये लगता है कि ग्रोथ मतलब है कुछ नया सीखना, कुछ ऐसा नया सीखना जिससे आपको अपार सफलता की पोजीशन मिल जाए। तो ये सबसे बड़ी बकवास चीज़ है, क्योंकि सिर्फ नॉलेज को ही हासिल करके अगर आपकी ग्रोथ हो जाती तो दुनिया में हर एक पीएचडी प्रोफेसर एक मल्टी बिलियनर होता, पर ऐसा नहीं है। कॉलेज और यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर से ज़्यादा नॉलेज किसी के पास नहीं होती है, वह बहुत स्मार्ट होते हैं। तो क्यों वह ऐसी ज़िंदगी नहीं जी रहे हैं जिसको जीने के लिए हम सपने देखते हैं? ऑल राइट, तो ऐसा मत सोचिए कि सिर्फ नॉलेज गेन करने से या यूट्यूब पर बहुत सारी वीडियोस देखने से या बहुत सारी किताबें पढ़ने से आपको लाइफ में सफलता की गारंटी मिल जाएगी। नहीं, ऐसा नहीं होता। ग्रोथ का मतलब सिर्फ नॉलेज नहीं है। नॉलेज मेरे हिसाब से एक छोटा सा हिस्सा है ग्रोथ का, बहुत एक छोटा सा हिस्सा। किसी से कहिए मत मैं किताबें नहीं पढ़ता, मैं बस उन्हीं किताबों को पढ़ता हूँ जो जापा और दातुश्री विजय ईश्वरन द्वारा लिखी गई हैं। इसके अलावा मैं दूसरी किताबें नहीं पढ़ता। हाँ, मैं यूट्यूब पे जाता हूँ, ऑल राइट, कुछ मज़ेदार चीज़ें देखता हूँ, ऑल राइट, तो मुझे बहुत सारी नॉलेज की चीज़ें सीखने की ज़रूरत नहीं है एक सफल नेटवर्कर बनने के लिए, क्योंकि अगर ये रिक्वायरमेंट होती, ऑल राइट, तो फिर तो तीन हज़ार यूनिवर्सिटीज़ ऐसी होती जो नेटवर्क मार्केटिंग की डिग्रीज दे रही होती। तो नॉलेज तो एक छोटा सा हिस्सा है। मैं लोगों से कहता हूँ कि नेटवर्क मार्केटिंग में सिर्फ एक परसेंट से भी कम नॉलेज है। एक मैक्स आउट किंग और क्वीन बनने के लिए आपको कौन सी नॉलेज चाहिए? आपको बस प्रेजेंटेशन करना आना चाहिए, आपको प्रोडक्ट्स के बारे में पता होना चाहिए, आपको कंप्लेन के बारे में पता होना चाहिए और थोड़ा सा आपको इन्वाइट कैसे करना है, क्लोजिंग कैसे करना है, ये सब चीज़ें। और इसके अलावा बाकी सारी नेटवर्क मार्केटिंग की ग्रोथ आपके बारे में है, अंदर से आपकी ग्रोथ के बारे में। ऑल राइट, आपका मेंटली, आपका एटीट्यूड, आपका हार्ट, आपकी आत्मा, आपका पहला रूल ग्रोथ का वह ये है कि जो सीखा हुआ है उसको अनलर्न करना, पहले से सीखे हुए को भूल जाना। और यहीं पर लोग बहुत सारी गलती करते हैं कि वह सोचते हैं कि उनको बस सीखना है, सीखना है, सीखना है। नहीं, ये पुरानी चीज़ों को भूलने के बारे में है, आपके अंदर की जो कमियां हैं उसको खत्म करने के बारे में है जो आपको रोक रही हैं सफल होने से।
क्योंकि मैं ये मानता हूँ कि हर कोई सफल होने के लिए पैदा होता है। हर किसी के अंदर पैदाइशी वह लिमिटलेस पोटेंशियल होता है। पर प्रॉब्लम यह है कि आपकी इस लाइफ की जर्नी में आपने कुछ ऐसी चीज़ों को चूज़ किया, आपकी पर्सनैलिटी ऐसी बन गई जिसकी वजह से आप मैक्स आउट किंग और क्वीन नहीं बन पा रहे। तो अपने आप से पूछें कि किस चीज़ ने आपको पीछे रोका है ऐसा बनने से, ये सवाल है। क्या ये आपकी ईगो है या आपका एटीट्यूड है या आपकी इच्छा ना होना है परिवर्तन की, या फिर लोगों की बात सुनने की इच्छा ना होना है, या फिर डिसिप्लिन नहीं है आपके अंदर, या कंसिस्टेंसी नहीं है। और कितनी जल्दी आप हर दिन आपके आसपास की सारी बेकार की चीज़ों की वजह से डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं, भले वो नेटफ्लिक्स हो या फिर ऐसे निकम्मे दोस्त जो आपकी लाइफ में कोई वैल्यू ऐड नहीं करते। तो ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए आपको नई चीज़ों को सीखने की ज़रूरत नहीं है, आपको ज़रूरत है उन चीज़ों को छोड़ने की जो आपको पीछे रोक कर रख रही हैं। मैंने बात की थी रॉक्स के बारे में, फैदर्स के बारे में। तो अगर आपको अपनी ग्रोथ को हर दिन मापना है तो आपको अपने आप से पूछना होगा कि आपने अपने अंदर कितना सकारात्मक परिवर्तन लाया है। ऑल राइट, कौन सी कमियों को आपने बिल्कुल खत्म कर दिया है और कौन सी ऐसी नई विशेषताओं को आपने सीखा है और अपनी इस जर्नी में लाया है मैक्स आउट की। क्या आप एक बेहतर श्रोता बने हैं? क्या आप अपने से ज़्यादा लोगों को समझते हैं, बजाय इसके कि आप लोगों को फोर्स करें कि वह आपको समझें? क्या आपके अंदर वह काबिलियत है? ऑल राइट, उन लोगों को लीड करने की जो बिल्कुल खो गए हैं, उनकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की, उन्हें प्रेरित करने की। ऑल राइट, अपनी स्टोरी द्वारा क्या आपकी स्टोरी इतनी पावरफुल है? क्या आपके पास इतने सकारात्मक अनुभव हैं कि आप अपनी लाइफ चेंजिंग स्टोरी सुना सके लोगों को? तो क्या है वह, क्या है जो आपने अपने अंदर चेंज किया है? अपने आप से पूछें। कौन से डिसिप्लिन्स की आपने शुरुआत की है, कौन से कमिटमेंट्स को आपने अभी तक नहीं तोड़ा है। पहला रूल जो दातोश्री विजय ने मुझे कहा कि पद्मन, अगर आपको चेंज करना चाहते हो पद्मन सेनाथिराजा में, तो अपने वायदों को हमेशा निभाएं। तो कितनी बार आपने मुझे कहा कि आप रूल थ्री करेंगे और आपने नहीं किया? कितनी बार आप लोगों ने मुझे कहा कि आप कभी भी स्विच ऑफ नहीं होंगे, पर आप स्विच ऑफ हुए। कितनी बार आपने कहा कि आप टीएटी भेजेंगे पर आपने उसे स्किप कर दिया। तो इसके बारे में जरा सोचें। तो पहली चीज जो मैंने अपने आप में चेंज की, जो मुझे लगता है जिसकी वजह से मैं आज यहाँ तक पहुँच पाया हूँ, तो मैंने अपने अंदर ये विशेषता लाई कि मैं अपने वायदों को हमेशा निभाता हूँ। मैं हर दिन सुबह जब उठता हूँ तो अपने आप से पूछता हूँ, अपने आप से सवाल करता हूँ कि क्या मैं अपने प्रॉमिसेस को निभा रहा हूँ। तो कितने कंसिस्टेंट हैं आप, कितने सीरियस हैं आप इस जर्नी के बारे में, कितनी जल्दी आप डिस्ट्रैक्ट तो नहीं हो जाते, या फिर अभी भी आप ऐसा बेकार की चीजें कर रहे हैं जो आप पहले करते थे? क्या अभी भी आप ऐसे वातावरण में घूम फिर रहे हैं जो आपके ट्रैकिंग सेंटर में कोई वैल्यू ऐड नहीं करता? क्या अभी भी आप ऐसे लोगों के साथ समय बिता रहे हैं जो आपकी लाइफ में सिर्फ नकारात्मक बातों को लाते हैं, सकारात्मक को नहीं? क्या अभी भी दिवाली के लिए आप पांच दिन ऑफ कर लेते हैं, या फिर क्रिसमस और न्यू ईयर की अभी से तैयारी कर रहे हैं जहां आप नेटवर्क मार्केटिंग नहीं करेंगे? क्या अभी भी आप लेट उठते हैं? ऑल राइट, या क्या आप अभी भी बहुत जल्दी सो जाते हैं? क्या आप सारे मैसेजेस का रिस्पॉन्ड करते हैं? क्या आप अपनी ऑर्गेनाइजेशन में सबको मॉनिटर कर रहे हैं?
क्या आप अपने डाउनलाइंस को पुश कर रहे हैं भले ही उनको खोने का डर क्यों ना हो? क्या आप ट्रेसपास को बना रहे हैं या उसे री एस्टेब्लिश कर रहे हैं? क्या आप जो कहते हैं वह करते हैं? क्या आप लोगों के लिए उदाहरण सेट कर रहे हैं? क्या आप हमेशा एक पॉजिटिव ऑरा मेंटेन करते हैं और एक पॉजिटिव एटीट्यूड हमेशा बनाए रखते हैं, या अभी भी आप अलाउ करते हैं नॉनसेंस को कि आपके ऊपर हावी हो जाए और नेगेटिविटी आपके ऊपर हावी हो जाए? क्या बिना खाए पिए आप सुबह शाम रात लोगों को इंस्पायर कर सकते हैं? क्या आप अपने उन बुरे दिनों में जब सब कुछ गलत हो रहा होता है आपके साथ, तब आप अपने आप को पुश कर सकते हैं? क्या आप उठकर जूम कॉल पर जाकर हजारों लोगों को इंस्पायर कर सकते हैं ऑनलाइन? तो आप में कितना परिवर्तन आया है? कितनी फास्ट आप ग्रो कर रहे हैं? क्या आप तीव्र गति से परिवर्तन हो रहे हैं? क्या आप अब बिल्कुल एक अलग व्यक्तित्व वाले इंसान बन गए हैं? मैंने कहा था कि आप इस चीज़ को देख सकते हैं जब आप अपनी क्लास रीयूनियन में जाएं, कॉलेज या स्कूल की, और अपने सभी फ्रेंड्स से मिलें और हर किसी से हैंडशेक कहें, और अगर हर कोई ये कहता है कि वाओ तुम तो बिल्कुल भी चेंज नहीं हुए, तो आप मैक्स आउट नहीं हो पाएंगे। उनको तो ये कहना चाहिए कि वाओ हमने तो तुम्हें पहचाना ही नहीं, तुम कौन हो? अपने आप को देखें, आप उस रूम में एंटर करते हैं और हर कोई उस ऑरा को फील कर रहा है, तो क्या आप इतने चेंज हुए हैं? क्या आप इतने ग्रो कर गए हैं? क्या आप जो कहते हैं वह करते हैं? हमने आपको कितनी सारी चीज़ें सिखाई हैं जो आपको करने की ज़रूरत है, तो क्या आपने उन सब चीज़ों को किया? आपने वीकॉन से इतना कुछ सीखा, तो क्या आपने उसे इम्प्लीमेंट किया? आपने अपने सिस्टम से कितना कुछ सीखा, आपने अपलाइन से सीखा, तो क्या आप उसे अप्लाई कर रहे हैं? अपने आप से पूछें। तो अगर आप अपनी जर्नी में अभी इस समय स्ट्रगल कर रहे हैं और अगर आप सवाल पूछते हैं फ्रस्ट्रेशन की वजह से कि क्यों आप अभी तक मैक्स आउट किंग और क्वीन नहीं बने हैं, तो इसका सीधा सा जवाब है कि आप अभी तक ग्रो नहीं हुए हैं, आप बस एक जगह आकर रुक गए हैं। और दातुश्री विजय कहते हैं कि एक जगह पर रुक जाना ये एक सबसे खराब स्थिति है, क्योंकि आपको लगता है कि आप एक जगह पर हैं। नहीं, जब आप रुके हुए होते हैं तो लाइफ एक्चुअली आपको पीछे की तरफ धकेल देती है और आपकी स्थिति और बुरी हो जाती है। तो हमेशा आगे बढ़ते रहना, यही लाइफ का पर्पस होता है। तो अगर आप प्रोग्रेस नहीं कर रहे हैं, चेंज नहीं हो रहे हैं, इवॉल्व नहीं हो रहे हैं हर दिन, ताकि उस पॉइंट तक पहुंच सकें कि एक साल के बाद आपको कोई पहचान ना सके, तो आपके लिए मैक्स आउट अभी बहुत दूर है। तो आप ही वह जवाब हैं, आपका परिवर्तन, आपका एवोल्यूशन। तो अपने आप से पूछें, जिस दिन से आप साइन अप हुए और आज तक आप में कितना परिवर्तन आया है, आप में क्या परिवर्तित हुआ है, कैसा परिवर्तित हुआ है, आप कितना ग्रो किया है आपने। तो क्या आप लोग मेरे साथ हैं? तो यही वह जवाब है और इसके अलावा कोई और जवाब नहीं है। आप ही वह जवाब हैं, आपकी ग्रोथ। जितना आप ग्रो करेंगे उतने आपके चेक्स भी ग्रो करते जाएंगे, बड़े होते जाएंगे। जितना आप इवॉल्व करेंगे आपकी ऑर्गेनाइजेशन भी उतनी ग्रो करती जाएगी। क्या आप लोग मेरे साथ हैं? तो अगर आपके चेक्स ग्रो नहीं कर रहे हैं तो उसका जवाब बहुत सिंपल है, आप रुके हुए हैं। तो क्या आप लोग मेरे साथ हैं या नहीं? तो अगर आप चाहते हैं कि आपके चेक ग्रो करें तो अपने कमीशन पे और अपने चेक पर फोकस ना करें, अपने आप पर फोकस करें, क्योंकि जब आप ग्रो करेंगे तो आपके आसपास की हर एक चीज़ ग्रो कर जाएगी। क्या आप लोग मेरे साथ हैं? I love you guys.